तो देखिए सबसे पहले एक संतोफद glacier या फिर हिमनद है जहांसे विश्नु गंगा नदी का origin होता है और एक कामेद glacier है यहांसे धौली गंगा नदी का origin होता है ये दोनों नदी आपस में मिलती है विश्णु प्रयाग में और यहां से इसका नाम हो जाता है अलगनंदा आपको पता होना चाहिए कि अलगनंदा नदी किन किन का संगम है विश्णु गंगा नदी का और धौली गंगा नदी का Привет दो क्रेजी जी के गट्रिक और हमारी उतरप्रदेश-जी गी सीरीज में हम अब क्योंत्तरप्रदेश का घॉगWestern या फिर रिवर्य में च्रुचिक डिविजितरा घलवायू और उत्तरप्रदेश की मिट्टियों को डिटेल में अध्यन किया था आज का हमारा टॉपिक रहेगा उत्तरप्रदेश का अपवाहत अंत्र रियाफित उत्तरप्रदेश की नदिया या फिर यहां का रिवर सिस्टम तो इसको हम डिटेल में चर्चा करेंगे तो आँगे चलने से पहले थोड़ा से मैं आपको अपडेट देद हूँ यदि आपको इस टॉपिक की PDF चाहिए है तो आप हमारे Crazy जी के ट्रिक के एप्लिकेशन से PDF को डाउनलोड कर सकते हैं इसके लावब वहाँ पर आपको different type की courses भी मिल जाएंगे तो उन courses को आप वहाँ से अवेल कर सकते हैं तो आजका हमारा topic रहेगा उत्तरप्रदेश की नदिया या फिर रिवर ऑफ उत्तरप्रदेश ना तो पहले हम इसकी पूरी theory discuss करेंगे और theory के बाद last time मैं एक हमारा महत्वपूर MC की उसका section रहेगा तो चलिए start करते हैं तो सबसे पहले हम समझते हैं अपवाह तंतर या फिर रिवर सिस्टम क्या होता है तो एक मुखे नदी वह उसकी अन्य सहायक नदी तो जब एक बड़ी नदी में कोई चोटी बहुत सारी नदीया आगर के मिलती है तो उस नदी के समपूर सिस्टम को या फिर समपूर तंतर को क्या बोलते हैं अपवाह तंतर बोलते हैं इसी को हम catchment area भी बोलते हैं, river basin भी बोलते हैं, बहुत सारे नाम अलग-अलग दिये जाते हैं। उत्रपदेश की सबसे प्रमुक नदिया, गंगा और यमुणा है। सदनीरा होती हैं जबकि दक्षनी पठार से निकलने वाली नदिया, ग्रेश मिरितुमें सूखched हम जाती है। उनमें वर्षवर पाने की कोई कमी नहीं रहती है, उसका रिजन यह है, कि वो जो पानी उन्हें प्राप्थ होता है, वो Glesi compound की बने की कमी नहीं नहीं होती है, प्रदेश का उत्त्री एवं पश्चमी भाग ऊचा है तथा ढाल दक्षण-पूर्वी की ओर है अता प्रदेश की अधिकांस नदियां उत्तर पاش्चम से दक्षण-पूर्वी की ओर प्रवाहित होती है तो यह map से हम समझे तो जो उत्तर पश्चमी पाट है दक्षण पूर्वी छेटर है ये वाला ये उत्तरप्रदिर्श का धाल वाला एरिया है इस लिए जो मैघ्जिकरि नदीया उत्तरप्रदेश में बैसी हे वो उत्तरपर्श्रम से दक्षण पूर्व की और बैसी तो में भी देख सकते हैं जितनी भी नदियों का flow है वो दक्षिन पूर्व की ओर है उत्री प्रयादुपी पठार का ढ़ाल उत्तर की ओर है इसलिए मद्रप्रदेश निकलने वाली नदियां उत्तर की ओर प्रवाहित होती है जो हमारा प्रयादुपी पठार या फिर पठा रहा है उसका ड़ाल उत्तर की ओर है यही कारण है कि यह चंबल, बेतवा, कैन और और भी बहुत सारी नदिया है जो कि यमुना और गंगा में आ करके मिलती है तो यह भी कौंसेप्ट बेस पॉइंट है आपको याद रखना है अब हम उत्तर प्रदेश की नदियों का वर्गी कंण समझते है न कि उत्तर प्रदेश की जो नदियां है कितने भागों बावाद सकते हैं, इंका वरीजियार की है वो कैसे इनकाया है उधशति नदियों का ओर इजियों होता है या पिर नदिय blessingice का निकलती है उस अद्धार ही नदिया है हिमालए नदिया का मतलब है ऐसी नदिया जिनका ओरीजन हमालय परवस्य है फिर हमालय रिज़न से होता है दूसरी है मैदानी नदिया मतलब में फिजिकल डिविजन अच्छे च पढ़ा है है ना धन्यों के दोर जो मैदान बनाए क HEYcemos के दौर तौर पर पंधक, शर्यू, रोहुणी, राप्ती, यह सारी नदियां कहां से निकलती हैं, हमाली हैं इन इनकों हम चर्चा करेंगे, डिटल में, मैप में भी देख सकते हैं, मैदानी नदियों की बात करें, तो गोम्ती है, पांडो, वरुना, विसाई, और इशान, यह सारी मैदानी इतर से या फिर बुंदिलकर्ण के पठार वाले रीजन से निकलती है चलिए अब इन नदियों को हम एक एक करके डिसकस करेंगे तो सबसे पहले हम गंगा नदी को चर्चा करते हैं इसके अन्य नाम क्या क्या है तो पदमा, जानवी, सुर्शरी, देवनदी, भागी रथी तो यह गंगा का ओरीजन होता है वो भागी रथी के नाम से होता है अभी हम इसको डेटेल में डिसकस करेंगे कि कैसे गंगा नदी बनती है अगली स्लाइड में तो जब इसका ओरीजन होता है तो भागी रथी के नाम से होता है कहां से गंगोत्री ग्लेशियर से इसकी कुल लं देखे जो गंगा नदी को बांगला देश में क्या बोला जाता है और जो यहां से ब्रह्मापुत्र नदी आती है इसे बांगलादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है, जब यह आपस में मिल जाती है, तो इनकी सही धरा को क्या बोला जाता है, मेघना के नाम से जाना जाता है, इसको हम बाद में भी चर्चा करेंगे, तो इस प्रकार से यह बांगलादेश में प्रवेश करती है, और फ यह सारी दाइं टटकी साहक नदियां हैं. गंगा नदी को पवित्र नदी Holy River या फिर प्रान दायनी रिवर भी कहा जाता है। आपको पता ही होगा गंगा की पवित्र सबसर्वादिक है भारत में बहुत पवित्र नदी सको माना जाता है। इसके लावे से प्रानदायनी रिवर भी कहा जाता है. प्रानदायनी रिवर इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि ये पता नहीं कितने ही लोगों को पानी पिलाती है, इसके लाबा कितने ही लोगों का जीवन इस पर डिपेंड है इसलिए से प्राण दायनी नदी भी कहा जाता है चलिए अब हम डिसकस करेंगे आखर गंगा बनती कैसे हैं तो हम उत्तरखंड रीजन में जो ये पूरी गंगा बनती है उसको हम समझेंगे कैसे कैसे ये गंगा बनती है तो देखे सबसे पहले एक संतोफद ग्लेशियर या फिर हिमनद है जहां से विश्नु गंगा नदी का ओरिजन होता है और एक कामेद ग्लेशियर है यहां से धौली गंगा नदी का ओरिजन होता है ये दोनों नदी आपस में मिलती है विष्णु प्रयाग में और यहां से इसका नाम हो जाता है अलग नंदा आपको पता होना चाहिए कि अलग नंदा नदी किन किन का संगम है विष्णु गंगा नदी का और धौली गंगा नदी का इसके लबा इसी अलग नंदा नदी में ए नन्द प्रयाग में आकर के मिलती है अलग नंदा प्रयाग में सकते हो प्रवित्र नदिया हो तो कि अलग नंद नाम कहां से पड़ा है। प्रिश्नु प्रियाग से नंद्र प्रियाग में एक नंदागनी नदी मिली और करण प्रियाग में एक करण गंगन नदी आ करके इसे मिल रही है। प्रिश्नु प्रिश्नु प्रियाग में एक नदी और करण प्रियाग में एक नदी और खतलिंग ग्लेश्यर से निकलती है। ठीक है जो कि भारत का सबसे उचा डेम है तो यह आपको याद रखना है भीलांगना और भागी रती की संगम पर तेहरी डेम है जो कि भारत का सबसे उचा डेम है। इसके बाद से इसका नाम क्या पड़े आता है गंगा ठीक है तो यह पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है आपको याद रखना है। तो यह था उत्तराखंड वाले रीजन में गंगा नदी कैसे बनती है तो यह मैंने आपको यहाँ पर बताया है क्योंकि कई वारे एक्जाम में कुश्चन मनते हैं और बच्चे यहाँ पर बहुत ज्यादा क्रफ्यूस होते हैं। चलिए तो गंगा नदी के बारे में आगे समझते हैं। जिवित मानों या फिर जिवित इकाहि का दरज़ा मिला हुआ हैまでजिसे एक इंसान होता है उसी परिगार से इसे भी मिल्क के देदवाराा जीवित इकाहि का दरज़ा दे आ तो आपको याद रखना है। गंगा नदी की किनारे इस्ति सहर की बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी सहर इसके किनारे इस्तित है तो एक प्रयाग राज आपको पता ही होगा जहां पर यमुना और गंगा आपस में मिलती हैं पहले से इलहावाद के नाम से जाना जाता था एक है वाराणसी आप मैप में भी द सरकार दोरा इसे राष्ट्री नदी और फिर नेशनल रिवर के रूप में घोशित किया गया तो काफी important है यह हमारी राष्ट्री नदी और फिर नेशनल रिवर है कब घोशित किया गया था भारा सरकार के दोरा नवंबर दोज़र आठ मेरे मीठे पानी या फिर fresh water की जो एक dolphin टॉलल्फिन होती है तीग है वो गंगा नदी में पाई जाती है और इसे राष्ट्री-जली जीब भी घोषित किया गया है दो eh thats में प्रदूशन नियंत्रण करने के लिए तथा इसकी सफाई के लिए जुलाई 2014 में भारत सरकार द्वारा नमामी गंगी नामक एक परियोजना या फिर प्रोजेक्ट प्रादम किया गया तो 2014 में एक प्रोजेक्ट चलाया गया था नमामी गंगे प्रोजेक्ट इसका उद्देशिक क्या था गंगा के प्रदूशन को नियंत्रित करना या फिर इसकी साफ सफाई करना तो आपको याद रखना है एक नोट दिख लेते हैं गंगा नदी के चलमें बैक्टेरियो फेज नमा के एक विशाणू या फिर वाइरस पाया जाता है जो कि अन्य जीवाडूँ वा अन्य हानिकारक सुक्ष्म जीवाँ को जीवित नहीं रहना देता इसलिए माना जाता है कि गंगा को जो पानी है काफ देल्टा को सुंदरवन देल्टा के नम से जाना जाता है गंगा ब्रह्मपुत्र का सुंदरवन देल्टा बिश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है ना वर्ल्ड लार्जस देल्टा है तो देखी यहाँ पर जब गंगा और ब्रह्मपुत्र नदीये प्रवेश करती हैं समुद्र के पास पहुचने वाली होती है तो बहुत सारे चोटी-चोटी वितरीकाओं में इस प्रकार से बेभाजित हो जाती है और ऐसे फिर वो समुद्र में जा करके मिल जाती है तो इससे हम बोलते हैं डेल्टा संधरवन डेलटा तो जो खारा पानी होता है समुद्र का यह मिलते हैं तो वहाँ पर अक wax आगए बढ़ते हुए बिहार, जारखंड, पश्चिम मंगल से होकर बांगलादेश में प्रविश करती है और अंत में बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है तो आपको यह पतावना चाहिए कहां कहां भैती है किन के राज्यों में सबसे पहले उत्रखंड से इसका ओरीजिन होता है फिर पांच राज्यों में प्रवाहित होती है सरवादिक कहां उत्रखंड में प्रवाहित होती है और सबसे कम जारखंड में प्रवाहित होती है गंगा नदी के बाएं तट से मिलने वाले प्रमुक नदी है अब इसकी कुछ हम सहायक नदी है जो की बाएं उर से मिलती है उनको से ये मिल जाती है सिवालिक सिरेणी को पार करते हुए नैनिताल से भहते हुए जिम कारविट नैशनल पार्क से भहती है ये और उत्तर प्रदेश के नजीवाबाद के समीब मैदानी छेत्र में प्रविश करती है मैदानी यात्रा के चौबिस किलो मीटर के उपरांद कोह या इस लाइन में कवर किये हैं आपको याद रखना है ना सिवालिक को पार करता है उसके बाद नैनिताल से ये बहती है जिम कारविट नैशनल पार्क से उध के बाद उत्तर प्रदेश में नजीवाबाद की समीब मैदानी च्छेत्र में फिर मैदानी भुबाग में अगली नदी है, गोमती नदी, इसके अदि उद्गम की बात करूँ तो, फुल हर जील, पीली भी जिला से इसका ओरिजन होता है, है ना, मुहाने की बात करूँ तो, गाजीपुर की समीप, कैथी नामक इस्थान पर, गंगा नदी से ये मिलती है, तो गंगा में जाकर की मिलत है, देखिए ना, गैथी नामक इस्थान पर आकर के गंगा से ये मिलती है, सही नदी, इसकी प्रमुक सहाइक नदी है, क्या तो सही इसकी सहाइक नदी है, काफी इंपोर्टेंट है, आपको याल रखना है, अगली नदी है, घाघरा नदी, उद्गम की बात करूँ तो, मा ये मिलती है, और बिहार और उत्रप्रदेश के वीच थोड़ी ये सीमा भी बनाती है, आप मैप में भी देख सकते हैं, तो यहाँ पर ये बाउंडरी का निर्मान भी करती है, सहाइक नदियों की बात करने हैं, तो सर्यू, शार्दा, राप्ती, छोटी गंड़क ये इसकी कुछ सहाइक नदिया है, यह नदि कुछ दूर तक बिहार और उत्तरप्रदेश के मद्ध बाउंडरी ये फिर सीमा बनाती है, तो अभी मैं आपको बता है, बिहार और उत्तरप्रदेश के मद्ध थोड़ा सा ये बाउंडरी का निर्मान करती है, इसे सर्यू नाम से भी ज चुलिक अब बात करते है शाड़न नदी की उद्गम कहां से है नेपाल हे माल हे मिलाण हिमनत तो सीतापुर में घाघरा मनी मैं किस इस पहते है जांट गॉरी गंगा के नम से जाएं जाती है यहां तो यहाँ पर आप देखीए मैं आपको बताया गहा गरा नदी बयां करके मिलती है किस स्थान पर टकनपूर या फिर बहरांपुर के पास यह नदी उत्तरप्रदिश में पीली भी जली से प्रविश करती है, तो अब हम बात करते हैं, राप्ति नदी की उद्गमस्θान नेपाल, या फिर लगुहिमाले से होता है, धौलागिरी की दक्षणी में रुकुमकोट के निकट से, तो आपको याद रखना है, जो लगुहि तो यह सारे पॉइंट वहां available को यादा रख María की फूर्फिर्ट नदे पहरप्ति कीकतरज नदी के principle मलती है. गुरज़न धूनरी ऐस कार मिलती है. तो यह सारे point factual हैं आपको याद रखने है राप्ती की एक उत्री मुखिस आखा बूरी गंधक पहलाती है राप्ती की एक उत्री मुखिस आखा है जिसे हम बूरी गंधक के नाम से भी जानते हैं तो यह भी point काफी important आपको याद रखना है अब हम बात करते हैं गंधक नदी की उद्गमिस्थल कहां से हो इसका तो नेपाल हमाले से इसका ओरिजिन होता है मुहाना कहा है तो सौनपूर, हाजीपूर के पास जाकर के गंगा में मिलती है तो सीधे गंगा में मिलती है बिहार में जाकर के यह बिहार वा उत्तरप्रदिश की सीमा बनाती है ना तो यह गंधक नदी जो है बिहार और उत्तरप्रदिश की कुछ सीमा का निर्मान करती है द अब हम पढ़ेंगे दाहें तर्ष से आकर मिलने वाली प्रमुख नदिया है ना तो सबसे प्रमुख नदी पहले हम पढ़ता है यमुना नदी तो इसका उद्गम इस्तल कहां से है हमाला की बंदरपुछ स्रेणी से है ना यमुनुत्री ग्लेशियर से इसका ओरीजन नोट आपको पता ही होगा गड़वाल है माला इसका मुहाना प्रयाग राज इलहावाद गंगा नदी में आकरके मिलती है यह सब आपको पता होगा लंबाई की बात करने तो तेरा सो चेटरे किलोमेटर इसकी लंबाई है सहायक नदियों की बात करने तो चंबल, बेतवा, सिंध, हिंडन, वरुना यह सब इसकी सहायक नदिये हैं जो कि इसके दाहिनी साइड या फिर रैड साइड सिस में आ करके मिलती है यह गंगा नदी की सबसे पश्यमी वह सबसे बड़ी सहायक नदी है तो ओवरल भारत में आप दिखते हैं तो सबसे कोई बड़ी सहायक नदी है तो वो यमुना ही है आपको याद रखना है काफी महत्र को नदी है सहारनपुर के फैजाबाद नामक इस्थान से उत्रप्रदेश में प्रवेस करती है इसकी कुल लंबाई 1375 किलो मेटर है मैंने आपको पहले भी बत इसकी कुल नदी है इसकी करते हैं तो दिल्ली है मथुरा है इसके लाबा आगरा है काफी इंपॉर्टेंट है तीनों नगर आपको आजर लागर अन रंखन, हमाचल-प्रदेश, हर्यान, दिल्ली और उत्रप्रदेश इन राज्यो में यह प्रवाइद होती है उत्राखन से निकलती है फिर हिमाचल प्रदेश जाती है अर फिर उत्तर प्रदेश में आ करके प्रयाग राज में गंगा से मिल जाती है इसके अन्य नाम की बात करें तो इसे यम की बेहन और शुरी पुत्री भी कहा जाता तो यह सारे पॉइंट काफी इंपोर्टेंट है यमुना नदी उत्तरप्रदेश और भारत की दिश्टी से काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट नदी है, सारे फैक्ट आपको याद रखने है, अब हम बात करते हैं, चंबल नदी की, तो इसका उद्गम महू जाना पाउं से होता है, इंदौर जेले के अंतरकत है, विंद्याचल पहाडी में मुहाने की बात करें, तो मुराद गंज के पास इटावा से लगवक 40 किलो मीटर दूर यमूना नदी में आ करके मिलती है, तो यमूना नदी में आ करके मिलती है, तेकि मैपना भी मैन आपको बताया है, इटावा के पास आ करके, साहिक नदियों की बात करें, तो बनास, पर प्रवती, छिप्रा, मेज, कुमारी, ये सारी इसकी साहक नदियां है, यह नदी प्रदेश के आगरा और इटावा जिले की सीवा बनाती है, यूपी में आ करके, यह नदी अवनाली का अपरदन है, फिर गली इरोजन के लिए जाने जाले, तो काफी ज़्यादा important question बनता है, एक्जाम में पूछे जाता है, कि ऐसी कौन सी नदी है, जो अवनाली का अपरदन करती है, फिर गली इरोजन करती है, तो चंबल नदी है ना, देखिए अवनाली का अपरदन क्या है, बड़े-बड़े खड़ों का निर्मार करती है, बड़े-बड़े खड़ों का निर्मा यमुना में मिल रही है आंगे बत करते हैं सिंधन नदी की विदी साझेए कि सरौण धल से निकल रही है और बांदा जनपत में प्रवेश करती है और भोजहा नामागिस्थान पर यमुना से मिल तो यह सारी नदिया कहां पर आकर के मिल रही है यमुना में आकर के मिल रही है अगली है हिंडन नदी तो सहारनपुर जिले के निचले हमाला चेत्र के उपरी शिवालिक परवतमाला से निकलती है, तो सिवालिक छेत्र से निकलती है, मुहाने की बात करो तो नौइडा के पास यह मुना नदी में आकर के मिलती है, तो यह हिंडन नदी है, यह सारी नदी मैंने आपको मैप में बनाई है, आप देखते जाएए, अब हम बात करते ह तो अमर कंटक से निकलती है, मद्रप्रदेश शौन कुन नमा की स्थान से निकलती है, पतना में आरा के निकट गंगा-्नदी में मिल जाती है ना, सौन बदर जिलिसे होते हुए ये भीति है, उपी में और आंगे बिहार में जाकरके गंगा से मिलती है। बनास, गोपद और रिहनंद ये कुछ इसकी प्रमुख सहायक नदि आए इस नदी को सौन नदी के नाम से भी लायता है distями इस नदी को शान नदी के नाम से भी यान जआ चाहन 은 उत्रप्रदेश के सौनवद्ध्र जनपत्स्य हो करके विहार में प्रविशकरते है देखी मैप में मैंने आपको बताया है सौनबद्र जनपस से होते हुए फिर बिहार में प्रविश करती है और गंगानों जाकर के मिल जाती है चलिए अब हम महात्रपून MC की उस कोशन को यहां पर डिसकस कर लेते हैं तो पहला कोशन है निमन में से किस नदी को राष्ट्री जलमार्ग संख्या एक की रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है राष्ट्री जलमार्ग एक किस को बोला जाता है तो किस नदी पर हो गंगानदी पर है है ना इसको क्या बोला जाता है National Water Highway, तो गंगा नदी पर बना है, ये कहां से कहां तक बना है, इलाहवाद से हल दिया तक तो आपको याद रखना है, अगला है कैंदर द्वारा किस नदी को राष्ट्री नदी घोशित किया गया है, तो यहाँ पर इसका अंसर हो जाएगा, गंगा नदी को किया गया है, नमबर 2008 में इसे राष्ट्री नदी का दर्जा दिया गया, निमलिखित में से कौन सा युग सुमेलित नहीं है, तो बिठूर गंगा नदी की किनारे है, गोरखपुर राप्ती नदी की किनारे है, तो इसका अंसर हो जाएगा, जौनपुर, ये गलत ह राप्ती नदी की कनारे कौन सा सहर इस्तित है, गोरखपुर सहर इस्तित है, नमने मैंसे कौन सी नदी उत्तरदिशा में नहीं बहती है, तो उत्तरदिशा में कौन, चंबल बहती है, केन भी बहती है, और बेतवा भी बहती है, तो गंडग नदी नहीं बहती है, गंडग न एक होती है मैदानी छेतर से निकलने वाली नदिया और एक होती है पठारी छेतर से निकलने वाली नदिया तो तीन भागों में विभाजित किया गया है गोमते भी मैदानी शेत्य से निकलती है, वरुना भी निकलती है, और सई भी निकलती है, राम गंगा नहीं निकलती है धक्षनी पठार से निमलिखित में से कौन सी नदी नहीं निकलती है दक्षन के पठार की बात करें तो इस कांसर हो जायगा Son bhi निकलती है, Hand bhi निकलती है, Tons bhi निकलती है, Pandu nadini निकलती है तो D answer हो जायगा निमलेखित में से कौन सी नदी प्रदेश में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है तो यह सब आपको पता होगा इसकांसर D हो जाएगा यमुना नदी सबसे बड़ी सहायक नदी है गंगा की गंगा नदी प्रदेश में किस जन्पत से प्रवेश करती है तो बिजनोर जन्पत से प्रवेश करती है और बलिया से एक्जिट करती है आपको पता ही होगा कई बार मैंने रिपीट किया था गंगा नदी की प्रदिश में कुल कितनी लंबाई है तो गंगा नदी की प्रदिश में कितनी लंबाई है 1450 य४मिटर का ऐससर हो जाएगा अलक नंदा और भागी रती नदियों के किस इस्थान पर मिलन ज्यादा उच्छती हुई नहीं थी चौरावारी ग्लेशियर से इसका ओरिजिन होता है गंगा नदी में प्रदूशन पर नियंत्रन करने और उसकी सफाई के लिए नमामी गंगी कारेक्रम कब से प्रारंब हुआ तो इसकांसर हो जाएगा जुलाई 2014 से नमामी गंगी की से मिलती है रहो जाएगा किस की सअंधी कि साहर नदी है जंद ही क्यमिन्दोर अपको बनाती है तो इसकांसर आपको पता ही यूपी और बिहार की 19 का B answer हो जाएगा उत्रप्रदेष और बिहार की सीम बनाती गागना नदी आरसिएक इसेथे है तो C सर्यू नदी की किनारे इसेथे हैं नेपाल वा उत्रप्रदेश की सीमा का निर्धारण कौन सी नदी खरती है तो C answer हो जाएगा सार्दा नदी करती है नेपाल और उत्रप्रदेश की सीमा करने दारण यमुना नदी के किनारे इस्थित प्रमुक सहरों में कौन से सहर है तो कौन कौन से सहर इस्थित है आगरा भी इस्थित है दिल्ली भी इस्थित है और मतुरा भी इस्थित है यमुना की सहाय के नदीजे इतावा के पास आ करके यमुना से मिलते है यह हुआ है तो यह थे दोस्तों हमारे 24 महातुकून MCQ's question आसा करता हूँ पूरा lecture आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए धन्ने वाले